Hi viewers, welcome to all Naveen the YouTube channel, myself Naveen. ये CRSU की तरफ से एक नोटिफिकेशन आया हुआ है। आपके एग्ज़ाम हुए थे फरवरी 2020 में, तो उस एग्ज़ाम में जिस भी बच्चे की रीअपियर आई हुई है, अभी जो रिज़ल्ट आया है दो तीन दिन पहले, तो उसमें जिस भी बच्चे की रीअपियर आई हुई है तो आप अपने री evaluation के फॉर्म फिल कर सकते हो या तो रीचेकिंग के फॉर्म फिल कर सकते हो। आपकी मर्ज़ी है, कुछ भी आप कर सकते हो अगर आप फिल करना चाहते हैं तो, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने बताया है कि जिस भी बच्चे ने फरवरी 2020 में जो एग्ज़ाम हुए थे वो दिए हैं और आप अप्लाई करना चाहते हो री evaluations के फॉर्म, रीचेकिंग के फॉर्म, तो आप अप्लाई कर सकते हो दोनों। और ये होंगे आपके 9 तारीख तक, 9 जुलाई तक, एंड आपकी लेट फीस लगेगी 24 तारीख तक, ठीक है। 24 तारीख तक आपके जो भी लेट फीस है वो लगेगी। जो भी आपकी फ़ीस होगी रीचेकिंग की, री evaluation की, यहाँ पर मेंशन नहीं किया गया है कि आपकी फ़ीस कितनी होगी। तो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपके लगेंगे, ठीक है। अगर आपके पास ओरिजिनल मार्कशीट नहीं है, क्योंकि अभी अभी रिज़ल्ट आया है, तो आप उसकी कॉपी लगा सकते हो, रिज़ल्ट की कॉपी लगा सकते हो, ठीक है। इसमें आपको क्या करना है, यूनिवर्सिटी की साइट से जाना है और अपने जो रिज़ल्ट है वो डाउनलोड कर लेना है और वो आपको लगाना है, ठीक है। अगर आप 24 तारीख से 24 तारीख के बाद अगर आप जो फॉर्म है वो फिल कर देते हो, फिल करते हो तो आपका फॉर्म एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो आपका फॉर्म जो है सिर्फ 24 जुलाई तक एक्सेप्ट होगा विद लेट फ़ीस, और आप लेट फ़ीस लगाकर 24 तारीख तक एग्ज़ाम जो फॉर्म है वो फिल कर सकते हो री evaluation रीचेकिंग का। उसके बाद आपका जो फॉर्म्स है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा और उस फॉर्म पे आपको क्या करना है, कंप्लीट डिटेल आपकी आपको देनी है, including roll number, subject name, subject code आपको लिखना है, ओरिजिनल डिटेल आपको देनी है, मार्कशीट, मार्क कार्ड एक्सेट्रा। अगर आपके पास मार्कशीट नहीं है, क्योंकि अभी तक तो मार्कशीट आपको मिली नहीं होगी, तो आप अपने रिजल्ट की कॉपी यहाँ पर अटैच कर सकते हो, ठीक है। अगर इन्होंने ये भी कहा है कि अगर कोई बच्चा पास है जो फरवरी में एग्ज़ाम हुए थे, तो आप चाहते हो अपने री evaluations के फॉर्म अप्लाई करना, तो 15 दिन के अंदर अंदर आप अपने जो भी फॉर्म्स है इसको आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो यही थी नोटिफिकेशन। और जो आपकी साइट है CRSU की री evaluations वाली, वहाँ से फॉर्म आप डाउनलोड कर सकते हो। ये यहाँ पर साइट गिवन है, इस पर जब आप क्लिक करोगे तो फॉर्म्स आपका ओपन हो जाएगा। वो कंप्लीट करके आपको फॉर्म फिल करना है और भेज देना है साइट पर, ठीक है। तो यही थी नोटिफिकेशन आज के लिए आपकी। तो काफ़ी बच्चे बोल रहे थे कि री evaluations और रीचेकिंग के फॉर्म कब होंगे ओपन, तो आपकी CRSU university ने ओपन कर दिए हैं, 9 तारीख तक आपके भरे जाएंगे। अगर आपके किसी भी फ्रेंड्स को नहीं पता है जिन्होंने एग्ज़ाम दिए थे, तो आप अपने फ्रेंड्स को बता सकते हो। अगर आपको भी फॉर्म फिल करना है तो आप भी कर सकते हो, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए था बस इतना ही। Thank you.